threadingclass में दोस्तों आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों आइए threadingclass में threading चलाना सीखते हैं। तो जिस तरह से मैं थ्रेड चला रही हूँ, प्लो पर चला रही हूँ, इस तरह से आप प्रैक्टिस करें threading की। स्लोली स्लोली हाथ चलाएं। शुरू में तो हमें पहले अपने घुटने पर या प्लो पर कोई भी ऐसी चीज़ ले लें जिस पे आराम से हमारे हाथ चल सके, किसी के बाल ना निकालें, अपरलिप्स के ना निकालें। नमस्कार दोस्तों। तो थ्रेड के लिए हम 30 या 40 नंबर का थ्रेड लेंगे आईब्रो के लिए और क्लीजिंग मिल्क से पहले चेहरा साफ कर लेंगे। फिर उसके बाद कॉटन से हम पाउडर लगाएंगे। पाउडर लगाने के बाद चेहरा साफ करके आईब्रो पर हमें कितनी शेप बनानी है इस तरह से हम पहले आईब्रो को देख लेंगे कि, कि मोटी बनानी है कि पतली बनानी है। फिर इस तरह से थ्रेड को दांतों में दबाकर एक छोर को दांतों में दबा लेंगे और तीन उंगलियों पर उसको ट्विस्ट करके एक लूप सा बना लेंगे और फिर धीरे धीरे इसको चलाएंगे। पहले तो हवा में ही चला रहे हैं इसे। जब धीरे से हमें ये चलाना आ जाएगा, खिसकाना आ जाएगा इसके नोट को, तब फिर हम अपने घुटने पे चलाएंगे। पहले घुटने पे चलाएंगे कपड़े सहित, फिर हम घुटने पर थोड़े से अगर हमारे हेयर वगैरह हैं तो उनको निकालेंगे, उसकी प्रैक्टिस करेंगे हमारा इसमें लूप में अपना बाल आ रहा है कि नहीं आ रहा है। फिर उसके बाद प्लो पर प्रैक्टिस करेंगे। इस तरह से देखिए धीरे धीरे हाथ ऐसे बढ़ाते रहिए और चलाते रहिए। पहले ऐसे ही लगातार प्रैक्टिस करेंगे क्योंकि पहले तो नोट लगती रहती है, धागा ही टूटता रहता है, बार बार धागा टूटता है, बार बार इसको पकड़ के लगाते हैं। प्लकर की हेल्प से जो बाल हमारा नहीं निकल रहा है, बहुत हार्ड हो गया तो उसे प्लकर से निकाल लेंगे। इस तरह से हम आईब्रो बनाने के लिए इस तरह से हम पकड़ेंगे, तीन उंगलियों से ऊपर आईब्रो के ऊपर तीन उंगलियों से आँखों के ऊपर उंगली रखकर स्ट्रेच कर लेंगे अच्छे से। जितना ज़्यादा स्ट्रेच करेंगे उतना ही हमारे बाल अच्छे से निकलेंगे और कट भी नहीं लगेगा। एक बार कट लगने के बाद बहुत दिन में ठीक हो पाता है। अगर आईब्रो के बाल भी ज़्यादा निकल जाते हैं तो भी हमारे आईब्रो की शेप ख़राब हो जाती है। तो धीरे अच्छे से पकड़ें, शेप अच्छे से पकड़ने से शेप हमारी दिख जाती है हमें कहाँ से कितने बाल निकालने हैं। फिर आईब्रो बनाने के बाद मसाज कर लें, ऐसे प्रैक्टिस करें। बार बार धागे को दांत में दबाकर ऐसे लगातार प्रैक्टिस करें, इसकी कोई सीमा नहीं है प्रैक्टिस करने की। जब तक कि आपका धागा अच्छे से ना चलने लगे, दौड़ने ना लगे, तब तक हम प्रैक्टिस ही करते रहते हैं, प्लो पर, घुटने पर। राधे राधे दोस्तों, थैंक यू।